हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास भी Redmi 3s, Redmi 3s Prime या Redmi का जो भी पुराना वाला डिवाइस है और उसे आप factory data reset करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो। और आज की इस वीडियो में मैं अपना खुद का ये Redmi 3s device को आपके सामने live step by step factory data reset करके भी बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि factory data reset में हमारे फ़ोन में क्या होता है। तो जैसे ही हम हमारे फ़ोन को factory data reset करते हैं तो उसमें हमारे फ़ोन का सारा डेटा डिलीट हो जाता है। मतलब कि हमारे फ़ोन का अकाउंट, हमारे photo, video, music, document, files वो सारा डिलीट हो जाता है। मतलब कि हमारा फ़ोन पहले जैसा नया हो जाता है। सिर्फ हमारा फ़ोन बाहर से दिखने में पुराना दिखता है, लेकिन इसके अंदर जो सिस्टम होती है वो पहले जैसे हमने फ़ोन ख़रीदा था वैसे हो जाती है। तो यही होता है हमारे factory data reset में। तो factory data reset करने से पहले सबसे पहला स्टेप आपको फॉलो करना है कि आप अपने फ़ोन का सारा डेटा का बैकअप ले लेना है अपने कंप्यूटर में, और आप अपने दूसरे फ़ोन में भी इसको ट्रांसफ़र कर सकते हो और इसको पेन ड्राइव में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। उसके बाद दूसरा स्टेप क्या करना है जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन को factory data reset कर सकते हो, तो चलिए आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करिए। उसके बाद यहाँ नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ आप देख सकते हो एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे आपको, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ भी आपको नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ आप देख सकते हो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हमें, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का इंटरफेस हमें देखने को मिल जाएगा बैकअप एंड रीसेट वाले ऑप्शन में। तो इसके भी हमें नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ आप देख सकते हो factory data reset का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हमें यहाँ लास्ट में, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो जैसे हम factory data reset वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस हमें देखने को मिल जाएगा। All files on the one phone, all files and data including account, content, photo and app, erase storage content, music, photo, video and other user data. मतलब कि यहाँ हमें बताया गया है कि जैसे आप अपने फ़ोन को factory data reset करोगे तो इसमें आपका फ़ोन का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो उससे पहले हमने सबसे पहला स्टेप आपको बताया कि आप अपने फ़ोन का सारा डेटा का अपने कंप्यूटर में बैकअप ले लेना है या अपने दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेना है। उसके बाद यहाँ नीचे की ओर आप देख सकते हो रीसेट फ़ोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ हमें कुछ इस टाइप का अटेंशन लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर हमें यहाँ बताया गया है कि factory data reset will be erase your all data on your phone including photo, song, notice and other personal data. Makes your you will be backup to all important data in your computer. मतलब कि यहाँ हमें बताया गया है कि factory data reset करने के बाद आपका फ़ोन का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो उससे पहले आपको चेक कर लेना है कि आप अपने फ़ोन का सारा डेटा का बैकअप अपने कंप्यूटर में ले लिया है कि नहीं। उसके बाद यहाँ आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से हमें कुछ इस टाइप का अटेंशन लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे यहाँ आप पुश करके पढ़ सकते हो। उसके बाद यहाँ हमें नीचे की ओर ओके का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है।
तो अभी ये नीचे की ओर लोडिंग हो रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हो हमारा फ़ोन अभी स्विच ऑफ हो रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हो ये अभी लोडिंग हो रहा है, मतलब कि हमारा फ़ोन अभी फैक्ट्री रीसेट हो रहा है। तो अभी हम यहाँ थोड़ी देर तक वेट कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो हमें बीच में एम आई लिखा हुआ देखने को मिल जाता है और इसके नीचे एम आई डॉट कॉम और यहाँ हमें पावर बाय एंड्रॉयड और ये अभी लोडिंग हो रहा है, मतलब कि ये अभी प्रोसेस हो रहा है। तो इसको हम थोड़ी देर तक वेट कर लेते हैं, उसके बाद आगे क्या करना है आपको बताते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो हमारा फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, ऑन हो गया है। उसके बाद यहाँ कुछ इस टाइप का मेन इंटरफेस हमें देखने को मिल जाता है और यहाँ हमें बीच में M I you I ten लिखा हुआ देखने को मिल जाता है और उसके नीचे की ओर हमें कुछ एरो का साइन देखने को मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो चॉइस लैंग्वेज, तो मतलब कि हमें यहाँ लैंग्वेज सिलेक्ट करने को बोल रहा है, तो हम इंग्लिश इंडिया सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद नीचे की ओर एरो का साइन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको चॉइस और रीजन, मतलब कि आपको यहाँ आपको कंट्री सिलेक्ट कर लेनी है, तो हम इंडिया से है तो इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं इसमें। तो यहाँ हम इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ भी आपको आगे की ओर प्रोसीड करना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो अभी ये लोडिंग हो रहा है, तो हम इसको थोड़ी देर तक वेट कर लेते हैं। उसके बाद आगे का स्टेप क्या करना है आपको बताते हैं। तो यह अभी यहाँ प्रोसेस हो रहा है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो चॉइस कीबोर्ड, तो इसमें से आप कोई भी एक कीबोर्ड सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम ये गूगल वाला सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आगे की ओर प्रोसीड कर देते हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो हमें नेटवर्क कनेक्ट करने को बोल रहा है, तो हम ये नेटवर्क कर लेते हैं अभी कनेक्ट इसके साथ। तो इसके अंदर हम वाईफाई का पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद ये कनेक्ट हो रहा है अभी। तो यहाँ आप देख सकते हो ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है। उसके बाद यहाँ आपको नीचे की ओर एरो का साइन देखने को मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ आप देख सकते हो टर्म एंड कंडीशन। उसके बाद यहाँ नीचे की ओर प्रोसीड करना है फिर से। उसके बाद यहाँ आपको सिम चेक कर रहा है, तो हम इसको अभी स्किप कर देते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो गॉट गूगल, तो यहाँ आपको नो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यह गॉट it. उसके बाद यहाँ आपको परमिशन मांगेगा, तो इस पर अलाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको फिर से एरो का साइन देखने को मिल जाएगा नीचे की ओर, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको एम आई अकाउंट साइन इन करने को बोल रहा है, तो इसको हम स्किप कर देते हैं अभी।
उसके बाद इसको हम स्किप कर देते हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो सेट पासवर्ड, तो इसमें हम सिर्फ ओनली स्क्रीन लॉक ही रखना चाहते हैं अभी। तो उसके बाद आगे का एरो का साइन देखने को मिल जाएगा नीचे की ओर, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हो एडिशनल सेटिंग, तो इस पर भी आप कुछ क्लिक नहीं करना है, सिर्फ एरो का साइन देखने को मिल जाएगा नीचे की ओर, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ एग्री पे क्लिक कर देना है, इस पर not now पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद आप देख सकते हो चॉइस अ थीम, मतलब कि आप कौन सी थीम सिलेक्ट करना चाहते हो, डिफ़ॉल्ट या क्लासिक, तो हम डिफ़ॉल्ट को ही सिलेक्ट करके रखते हैं। उसके बाद आगे की ओर प्रोसीड कर देते हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो सेटअप कंप्लीट, मतलब कि हमारा फ़ोन का factory data reset का सेटअप कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ आपको नीचे की ओर एरो का साइन होगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो अभी ये नीचे की ओर लोडिंग हो रहा है, आप देख सकते हो लोडिंग ऐप, मतलब कि ये अभी प्रोसेस हो रहा है। तो इसको हम थोड़े देर तक वेट कर लेते हैं, उसके बाद आगे क्या करना है आपको बताते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो ये अभी भी लोडिंग हो रहा है, मतलब कि थोड़ा टाइम लग रहा है इसके प्रोसेस होने में। तो यहाँ आप देख सकते हो हमारा फ़ोन सक्सेसफुली सेटअप हो गया है और अब आप इसके अंदर आपका जो भी पुराना वाला अकाउंट था तो इसके अंदर साइन इन कर सकते हो और नॉर्मल यूज़ की तरह पहले की तरह यूज़ कर सकते हो। तो यही था बेसिकली सिंपल प्रोसेस जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन को factory data reset कर सकते हो। तो यही था वीडियो। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.